आजकल आपने मोबाइल पर एक कालर टिउन सुनी होगी, जिसमें मास्क लगाना जरूरी है, सोशल डिस्टेन्सिंग का पालन करना जरूरी है, और साथ साथ में कोविड-19 से बचने के लिए vaccination कराना जरूरी है याने की COVID vaccine का टीका लगाना बेहद जरूरी है यह हमें जरूर सुनाई देता है लेकिन बालागार जिले के आदिवासी छेत्रों में वेक्सिनेशन को लेकर किस तरह की स्थिती बनी हुई है और लागडाउन के चलते यहां के आदिवासी परिवारों में किस तरह का जीवन के लिए संगर से चल रहा है यही सब जानने के लिए हम पहुचे है बिर्शा विकासखन छेत्र के ग्राम पंचायद मचूर्दा में जहां पर आज हम इस खास रिपोर्ट में जानने का प्रियास करेंगे कि आखिरकार यहां के आदिवासी कोरोना शंकरमन के बीच और लागडाउन के बीच किस तरह करे अ और साथ में वेक्सिनेशन को लेकर इन में क्या कुछ इस्थिती बनी है तो आईए देखते हैं बालागाट न्यूस की यह खास रिपोर्ट बालागार जिले के ग्रामिन इलाकों में आखिरकार वेक्सिनेशन को लेकर क्या कहते हैं आदिवासी समाज के लोग और किस तरह से वेक्सिनेशन को लेकर इन गाओ के लोगों में इस्थिती बनी हुई है यही जानने के लिए हम पहुचे हुए है बईहर्चेतर के अंतरगात आने वाले मचूर्दा में जहां पर आदिवासी बैगा बहुले लोग निमास करते हैं यहां पर इस वक्त हम मवजूद है सरपंच के घर पर टीका लगा रहे क्या नहीं लोग लोग मर रहे हैं क्यों नहीं लगा रहे हैं क्या कारण माने सब डार गया ने जहां तहां मानकचो लोग मर रहे हैं तीक करते हैं कि लोग मरें यहां पर कोरोना महामारी से देजभर में हलाकान मचा हुआ है लोग शर्दी खासी और बुखार पिडित होने पर अस्पताल की दवर लगा रहे है बालाघार जिले में भी हमने कई केसे सैसे देखे है जो कई दिनों तक जिनका अस्पताल में उपचार चला इस बीश कोईट से कई लोगों की मौते भी हो गई इसके बावजूद आलाघार जिले के ग्रामिन छेतरों में वेक्सिलेशन को लेकर लोगों में अभी भी भ्रहम की स्थिती बनी हुई है यही जानने के लिए हम आज छेतर के अंतरगात आने वाले मचूर्दा पंचायत के कोमोगाव में जहां एक आदिवासी परिवार के बीच इस वक्त में मवजूद हूँ इनसे हम जानने का प्रियाज करते हैं कि आखिरकार व्यक्षिन को लेकर इन्हों का क्या कुछ कहना है प्रियाज करते हैं क्या नाम है आपका वैसाखु सिंग धुर्वे जी यह बताएंगे अपने टीका लगवाया है हाओ साहब कब लगवाया थे अब ओखर होते खमला अपड़ा आदमियां ते कौन तारीक कौन दिन के पहले पंद्रा दिन के पहले चालगवाया है निश्या जो बुखार आया ते हच से ज्यादर कोई हाँस नहीं हम लंब परिवार वाले जो कुछ डाक्टर में खर्चाया आई त्याय समन बहुत लंब परिवार एक आदमी तो हम ऐसे चाय पानी खानत पीन बनें में हमर दिन जाय तो हम गरीब आदमी बहुत खर्चां पड़े कात इलाज तो वह इसने मचुर्दा में स्वास्थे केंद्रे वहां खुलेरी से कताला नहीं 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 अच्छा कहां गए रहे हो पर वह जेन है आवाई तो जोला चापन ला देवान दादा हम बड़े अस्पतार घला हम जाय कि मोकर्ण करोना में कहां जाने ती जाने नहीं हम प्रान बचे आपशना एंसन स्वास्पत दाक्टर अरइन उन ही ला कैसे यू मच्छ न देवा देवा के बَचेहन बाहर तो जाने नहीं निद्दें नि जानदें बाहर जाते तो वह बहर के बड़े नक्टर इन 1946 टींन तीग आउन बंप एंसे आज ले हमार हाथ गोड़ निचले काम भूत निकर सकना खाना निखा सकना अच्छा काम दंदा चालू है खेती के अब कौन खेती करी मोर यह दे तो नाति यह बड़े नाति तो यह का कि आ खेती करेगा इसने रोजी मजदुरी वाले आदमी तुम्हार का नाम है जी नीरसिया अच्छा नीरसिया भाई तो लगा रहे हो टिका तुम भी हाऊ तुम लबी बुखार आयरी से अच्छा अभी कैसे लगाते हैं अभी घलाबाने नहीं लगा पर कमईया नहीं ता अपास ने तब दूसरा टिका लगा लगाने के बाद जो हम कह रहे हैं कि कहीं पर हपवाय च लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है लोग टीका लगाने के बाद बिमार हो रहे है और बिमार होने के बाद उनमें डर भर जा रहा है यही वज़ा है कि आदिवासी छेत्रों में कई परिवार ऐसे है जो टीका लगवाने के बाद बिमार होने पर दूसरा टीकान लगाने से कत्रा र लगातार मौजूद है और इसी बीच यहां की स्वास्थय व्यवस्थाओं का विजाजा लेने का हम प्रियाज कर रहे हैं इस वक्त आप जो तस्वीरों देख रहे हैं यह तस्वीर है ग्राम मचुर्दा के प्रात्मिक स्वास्थय केंद्र की याने की आरोग्यम केंद्र की इस उपस्वास्थै को देखने के बाद ऐसा लगता है कि कई सालों से ये उपस्वास्थै का ताला नहीं खुला है जिसकी वज़े से उपस्वास्थै केंदर में जो धूल का गुबार है वो भरा पड़ा है वोही दर्वाजे टूट गए है और लाग जो है वो जंग लगने लगा है वर्स 2018-19 में सासन के दुआरा इस उपस्वास्था केंद्र को निर्मान कराया गया था लेकिन कोविट संक्रमन काल के बीच भी इस उपस्वास्था केंद्र का उप्योग नहीं होना कहीं न कहीं यहां महामारी के संक्रमन को बढ़ावा देने जैसा प्रतीत हो रहा है संतु यह बताएंगे आपके घाव में आपके घर के नजबीक में उपस्वास्था केंद्र इसका ताला कभी खुला है नहीं फिर आप लोग अगर बिमार हो जाते हो तो कहां जाते हो पमाते अब इते हैं लिए और अचल रह नुगर से उसां कोई नहीं चल रही है तो गाव में आफिकाल और हो गए ते गाव के लोग आप कियां बुज्यू के लोग गए ते साथ साल वाले पाहिन साल वाले नहीं क्यूँ नहीं गए बाकी लोग गए ना युदर का ने आपके हाँ दाई हुई महतारी भी वुइंट शाल फोए नहीं अभी आप फोजा इस दाने को तो ओड़िस तो पहले हैं ना लगा है का तुम्हें महतारी नहीं लगा है चुनए तो पता नहीं क्या नहीं लग वुदू पर करका चालू है क पर वालाव पर इस वक्त हम मषूर्दा ग्राम पंचायत के अंतरगत आने वाले पंड्री गरोडी गाउ में मौजूद है बारा घरों की यह बस्ती है और यहां पे बैगा अधिवासी निवास करते है हमारे बीच बैगा अधिवासी समुदाय की मुखिया मौजूद है क्या नाम है आपका प्रूप सिंग यह बताओ आपने कोई वेक्सिन का ठीका लगवाए हो ने ने क्यों निलगवाए हो ने साब काबर ने लगाया है ने अचा चकते जन मरे है तुम्हार गाव में अमर गाम में साब वहुत ठीक लगन बहुत खराब हो गया ना करता ना हुए साहाब उसी देशे तो सब्सक्राइब करें हिए अपने पैसे बंद करते हैं साब बंद करें यहाँ बता आव रासन पानी यह काम धंदा मас मरे है थे हैं पुर्ण पॉलते हैं आप कम अपकल्ण जब दो चलते चलते चाहिए पर लागडाउन में कुछ काम धंदा मिले है तुम ला नहीं में साब अच्छा जंगल ले का का चीज मिल जाते तुम ला कुछ ने मिले साब कर दोड़ी जिसे चीटें माचरी उच्री अपनशी चाहिए कोड़ा कर बेदे भांते पन कोदो कुट कि ने मल जाते तुम साब मोरा पर माढ़ा मों कुछ के मिले थे समाजी तबस म के में एंदी साब प्लाना होई पृट्ष अपत 10 मैं मैं होगी साबीनोय चलू है चलू है साब अच्छा लाइन कटाइब जलाता आटे जाता मैं खांपहेद्री आटे पेमेंट्स जाते साम पैसा मिले हैं नहीं उसको नहीं देए साब काबर नहीं मिले हैं सरकार के तारफ फिरी में पैसा में धिरी में Catholic और पाश्क देवले पैसा में दाई से ऐसे का हाओ फिर गरीब आदमी कैसे मतलब एक महिना के दई से कत्राइब है अच्छा और कोरोना के टीका लगाये हो लगाये हो तुम अच्छा बुखार धरे रही से तो फिर अब दूसरा टीका लगावे नी लगवान काबर गावज इ इस में पर दूसरा टीका बताओ तो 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 pigmy नहीं कोन गाओ के है एक जने धरम साला हां और पर मात लाएक है तो तुम पहला टीका लगाए हुआ दूसरा टीका नहीं लगाओ कि इस गाओ में कुल आबादी किते लोगों कि अब पास सटर नव और कोरोना का यहां लोगों के दिल से डर निकालने के लिए आप लोगों के दवारा या शासन के दवारा क्या प्रयास किये जा रहे हैं कि आप लोगों को समझाना है टीका लगवाने के लिए अब सबको समझाते हैं कि लगवाओ कुछ नहीं होता हम भी लगवाएं करके सब लोग को बताते हैं कि इसमें कुछ नहीं होता ऐसे करके फिर मानते हैं लोग लगवाएं हैं 20 लोग तो उसके बाद अभी कोई लग रहा कोरोना वेक्सिनेशन को लेकर सरकार के दुआरा जो भ्रम और अफवाय फैली है उससे निपटने के लिए जागरुकता अभ्यान और प्रशास्थिक अधिकारियों के माध्यम से लगातार जनपृतिनिदियों के माध्यम से लोगों को बीच जागरुकता के कारेकरम भी चलाय जा रहे है इसके बावजूद बालाघाट जिले के आदिवासी वनांचल छेत्रों में कई आदिवासी परिवार ऐसे है जो कोरोना महामारी के बीच लगवाय जा रहे कोविल सिल्ड और कोवेक्सिन के टीके से बेखबर है इन आदिवासियों का साब तोर पर कहना है कि आदिवासी परिवार जो है कोविड वेक्सिन का टीका लगाने से कत्रा रहे है हमने बैहर विधान सभा छेत्र के अंतरगत और बिर्शा विकास खन छेत्र के मचूरदा ग्राम पंचायत के लगभग चार से पाज गाओ का दावरा किया इस दावरान यहां के आदिवासियो का जो सुर्ते हाल है वो काफी निचले इस तर का देखने मिला है